नमस्कार, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, आज आमादी पार्टी की छटी राश्टी परिशत की बैठक थी, बैठक की शुरुआत सुबह साड़े दस बजे हुई थी, बैठक में सबसे पहले मनीश जी ने दिली के गवर्णन्स के बारे में बताया सभी साथियों को, क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं, क्या-क्या हमारे उपलब्दियां रही हैं, और आगे के क्या प्लांस हैं, उसके बारे में चर्चा हुई, उसके बाद आज देश के विभिन राज्जियों से आए हुए लोगों ने और उन राज्जियों के प्रभारियों ने अपनी रिपोर्ट रखी, जिससे ये पता चला कि आज हमारा संगशन देश में कहां पे किस स्तर पर है, और आगे आने वाले समय में हमें क्या-क्या कदम कहां-कहां उठाने की जरूरत है, उसके उपर चर्चा हुई, आज देश की जो परिस्थितियां हैं, जिसमें बेरोजगारी, आर्थिक समस्या और किसानों के मुद्दे, जो आज क्याल फोर्फरंट पे हैं, वो एक देश के सामने बहुत-बड़ी समस्याओं के रूप में उभरे हैं, आज पार्टी के सभी साथियों ने, लगभग 300 साथी जो आज यहां मौजूद थे, उन सभी ने इसके उपर बैठ कर चर्चा की, अलग-अलग ग्रुप्स में बैठ कर चर्चा की, और सभा के अंत में हमने मिलकर एक प्रस्ताव पारित किया इन सभी मुद्दों के उपर, जिसके उपर संजय भाई अभी आपके सामने बात रखेंगे, और अंत में अर्विन जी ने, जो की पार्टी के कर्वीनर हैं, दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने दिल्ली में क्या हो रहा है, और आगे वाले आने वाले समय में हम क्या करने वाले हैं, उसके उपर ब उसके ओपर आज संजे भाई अपनी बात रखेंगे कि हमने क्या आज रिजॉलूशन पास किया आज रास्टी परिस्ट की बैठक में देश में उत्पन आर्थिक संकट के बारे में विस्तार से चर्चा की गई इसके अलावा किसानों की जो बदहाली है उसके बारे में चर्चा की गई और देश का युवा जिस तरह से बेरोजगारी की मार जहेल रहा है उसके बारे में चर्चा की गई साथी साथ केंद्रिय लोकपाल और राज्य का जन लोकपाल बिल जो अभी तक लागू नहीं किया गया है पास नहीं किया गया है उसके बारे में भी आज रास्टी परिसद्वे प्रस्ताव पारित किया गया है मैं विस्तार से उन बिंद्वों के बारे में बताना चाहूंगा किसानों के लिए जो हम लोगों ने प्रस्ताव पारित किया है उसमें हमारा ये मानना है कि 2014 में परधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी ने किसानों के लिए बड़े बड़े वादे किये थे जिसमें दो महत्तपून बाते थी एक तो ये था कि लागत मूले पर प्रचास प्रतिसत मुनाफ़ा देंगे यानि स्वामी नाथन आयोग की रिपोर्ट को लागू किया जाए लेकिन आज तक वो स्वामी नाथन आयोग की रिपोर्ट लागू नहीं की गई बलकि सुप्रिम कोर्ट ने के अंदर इसी सरकार ने एफिडेविट दे के कहा कि अगर हम किसानों को बढ़ा हुआ दाम दे देंगे तो देश के अंदर महंगाई बढ़ जाएगी जो निराधार तर्क है क्योंकि देश में महंगाई काला बजारी और जमाखोरी के कारण बढ़ रही है किसानों को उचित दाम देने से महंगाई नहीं बढ़ेगी दूसरी बात किसानों के साथ एक भद्दा मजाक किया गया कर्ज माफी के नाम पर उसके लिए प्रस्ताओ रास्टी परिस्द में पास हुआ है कि जिस प्रकार से कॉर्परेट घरानों के करजे माफ किये जाते हैं जिस प्रकार से बड़े बड़े उद्द्योग पतियों का लाखो करोन रुपए माफ किया गया है उसी तरह से देश के किसानों का भी करजा माफ किया जाए तीसरा, किसानों ने जो पिछले दिनों आत्महत्या की है आर्थिक संकट के कारण अपनी फसल बर्बादी के कारण, परिवार की बदहाली के कारण उन किसान परिवारों के सभी जितने भी परिवारों के लोगों ने आत्मत्या की है उनके परिवार के एक सदस्च को नौकरी दी जाए और 20 लाख रुपए का मौपजा उस परिवार को दिया जाए इसके साथ साथ हम लोगों ने मांग किये है कि पूरे देश के अंदर फसलों की बरबादी पर जैसे दिल्ली सरकार किसानों को मौपजा दे रही है ऐसे ही केंदर सरकार भी किसानों को मौपजा दे दूसरा था युवाओं के लिए प्रस्ताओ भारत दुनिया का सबसे युवा देश है लेकिन आज देश का युवा सबसे ज़्यादा निरास है भादपा की केंदर सरकार ने चुनाओ के पहले दो करोन नौकरियां देने की बात कही थी मोदी जी ने वादा किया था कि नौजवानों को हर साल दो करोन नौकरियां दी जाएंगी लेकिन नौकरियां देना तो दूर की बात है 45 प्रतिसत रोजगार घटा है इस सरकार में पिछले साड़े तीन वर्सों में मोदी जी के राज में 45 प्रतिसत रोजगार घटा है ये गंभीर चिंता का विशय है और जिस पर आज रास्टी परिसद ने अपनी चिंता व्यक्त की हमने उसके लिए कुछ महत्त्कून सुझाओ केंदर सरकार को दिया है और कुछ प्रस्ताव पारित किया है युवाओं की सिख्षा रोजगार मुखी हो आर्थिक विकास के लिए समचित कदम उठाये जाएं योकों को सिख्षा और रोजगार देने के लिए स्किल डेवलप्मेंट तथा खेल कूट के लिए विश्वस्तरी संसाधनों की समचित विवस्था करने का प्रस्ताव पारित किया गया है इसके साथ उच्चस्तरी सिख्षा मेडिकल इंजीनिरिंग स्कूली सिक्षा के लिये बजट बढ़ाया जाए युवाउ उद्यम्यों को छात्रों के लिये जो पढ़कर निकलते है उनको बगैर सेक्योरिटी के लोन की विवस्था सरकार कराया ऐसा प्रस्तावपारित किया गया है इसके साथ साथ राजनितिक प्रस्ताव भी हम लोगों ने आर्थिक प्रस्ताव भी पास किया है जिसमें आज देश की अर्थ विवस्था पर चिंता विक्ति की गई है किस प्रकार से देश की जीडीपी 5.7 प्रसिसत पहुँच गई है और इस पे दो प्रमुख कारण रास्टी परिशद ने माना है नमबर एक नोडबंदी और नमबर दो जीएस्टी आम आदमी पार्टी की रास्टी परिशद केंदर सरकार से मांग करती है कि GST और नोडबंदी के उपर मोदी सरकार देश के सामने स्वैत पत्र जारी करे और बताए कि इस से हमको क्या फायदा और नुकसान हुआ है इसके साथ साथ देश की गिरती वी अर्थवेवस्था के लिए जो प्रस्ताव हमने पारित किया है देश की जीडीपी पात देसमलों साथ परसंट पहुंच गई ये लगातार गिरती जा रही है ये सरकार की जन विरोधी और देश विरोधी नीतियों के कारण है देश को नोडबंदी तथा GST के दुस्प्रभाव जहिलने पड़ रहे है बैंकों के ब्यासदर घटा कर बड़े लोन डिफाल्टरों की मदद की गई छोटे निवेसकों का नुकसान पहुंचाया गया देश के अंदर साड़े तेरा लाख एन पीए बड़े बड़े उद्योग पतियों और पूंजी पतियों के द्वारा जो अपने उद्योग के नाम पर लाखो करोन का करजा दिया गया है जिसको नान फरफार्मिंग एसेट्स और स्ट्रेस्ड लोन कहा जा रहा है उसके बारे में प्रस्ताव पारित किया गया है कि उन सारे डिफॉल्टर्स की लिस्ट केंदर सरकार देश के सामने सार्विनिक करे अगर बड़े बड़े उद्योग पति लाखो करोन लेके बैठे हैं और देश के किसान को दस अजार रुपए के लिए हवालात में बंद किया जा रहा है ये दोहरी वेवस्ता है सारे डिफॉल्टर्स के जितने भी बकाया हैं उसको क्रिमिनल ओफेंस मानके उनकी संपत्तियों को अटेच किया जाए उनके कितने लोन हैं वो सार्विनिक किये जाए और उनके खिलाफ आपराधिक कारवाही सरकार करे ऐसा हम लोगों ने प्रस्ताव पारित किया है और अंतिम प्रस्ताव जो इसके साथ साथ एक और महत्तुपूर्ण विंदु हम लोगों ने जोड़ा है जनलोकपाल को लेके आम आदमी पार्टी का जन्म भ्रस्ताचार विरोधी आंदोलन के कारण इस देश में हुआ और भ्रस्ताचार विरोधी जनलोकपाल कानून पास करने के लिए आम आदमी पार्टी की सरकार प्रतिबद रही है पहले दिन से हम लोगों ने जनलोकपाल कानून दिल्ली की विधानसभा में पास किया है दिल्ली की विधानसभा ने जो जनलोकपाल कानून पास किया उसके आधार पर कारवाई जो भी होगी वो दिल्ली के मुख्यमंत्री, दिल्ली की सरकार, दिल्ली के करमचारी, दिल्ली के अधिकारी पर होगी लेकिन हम जानना चाहते हैं कि ऐसा क्या डर केंद्र सरकार को सता रहा है कि जो सरकार अपने लिए खुद कारवाई करने के लिए एक प्रभावी कानून जनलोकपाल लाना चाहती है वो जनलोकपाल कानून अब तक क्यों रोका गया है इसलिए जनलोकपाल कानून पास किया जा ऐसा हम लोगों ने प्रस्ताव पारित किया है साथ ही साथ जो लोगपाल कानून केंदर का पास हुआ था वो आज तक ना तो राज्य में न केंदर में कहीं भी नहीं लागू किया गया उस लोगपाल कानून को सरकार ने अब तक क्यों रोक के रखा है जब मोदी जी कहते हैं न खाऊंगा न खाने दूँगा जब वो कहते हैं कि भ्रस्टाचार से लणना हमारा संकल्प है तो लोकपाल जैसा प्रभावी कानून वो अब तक क्यों नहीं लागू कर पाए है इसलिए हम लोगों ने प्रस्टाव पारित किया है कि केंद्रिय लोकपाल और दिल्ली राज्य का जनलोकपाल दोनों पास किया जाए अंतिम जो प्रस्ताव राजनीतिक प्रस्ताव है वर्तमान में केंद्र द्वारा अगोसित आपातकाल जैसे माहौल की आम आदमी पाटी निंदा करती है तटस्थ तथा निर्भीक पत्रकारों की हत्या पुलिस द्वारा उनको बंद किया जाना उनके कारवाई की जाने उनके खिलाफ टीवी चैनलो एम समाचार पत्रों के संपादकों पर दबाव डाल कर खबरों को एक ही पक्ष में दिखाने को विबस करना ये अभिवक्ति की आजादी पर सीधा कुठारा घात है आने वाले राज्जियों के चुनाओं के कारण एक रणनीती के तहट देश में बढ़ती हुई सामपरदाइक्ता तथा डर के माहौल पर भी आमादमी पार्टी काफी चिंतित है तथा समाज के सभी वर्गों से आपसी सवहार्द बनाये रखनी के अपील करती है आमादमी पार्टी चुनाओं आयोग द्वारा अगले सारे चुनाओं बीवी पैट मसीनों के साथ पचीस प्रतिसत बूतों पर पेपर ट्रेल की अन्यवार रूप से गढ़ना कराने की मांग करती है आमादमी पार्टी केंद्र स आमादमी पार्टी एक भ्रस्टाचार मुक्त बैकल्पिक राजनीत में अपनी प्रतिवद्दता पुनाह व्यक्त करती है जिसमें समाज के सभी वर्गों को राजनितिक आर्थिक तथा सामाजिक न्याय मिल सके ये आज प्रस्ताओ पारित किया गया है रास्टी परिशत की ब